हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं BSA tricky classes. Friends, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ में फिर से अर्थशास्त्र के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप सब लोग क्लास को अपने सपोर्ट करें, क्लास को अपनी मिल के शेयर करें ताकि इसका बेनिफिट और भी लोगों को मिले। दोस्तों, आशा करते हैं आज की क्लास को आप लोग सपोर्ट करेंगे, शेयर करेंगे, अपने क्लास में 500 प्लस लाइव स्टूडेंट्स भी लेके आएंगे। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपको क्लास अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बट इससे पहले आप सब लोग अपने क्लास को शेयर करें। देखिए, थोड़ा अर्थशास्त्र आपके लिए मैं मानता हूँ कि इतना जो है माइंड फ्रेश बिल्कुल नहीं करता है इनके क्वेश्चन, लेकिन क्वेश्चन आपके बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और काफ़ी मात्रा में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए बताएं, आपका पहला प्रश्न स्टार्ट होता है। तो फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन है कि अर्थशास्त्र में आधार संरचनात्मक सुविधाओं को निम्नलिखित में से किस रूप में माना जाता है? Good question. Base structural features are considered in economics as which of the following? Options हैं आपके मानव पूंजी, भौतिक पूंजी, सामाजिक ऊपरी लागत पूंजी या कार्यशील पूंजी। बताएं। तो अर्थशास्त्र में जो याद रखेंगे, अर्थशास्त्र में आधार संरचनात्मक जो सुविधाएं होती हैं, ठीक है, इनको हम सामाजिक ऊपरी लागत पूंजी के रूप में मानते हैं, सोशल ओवरहेड कैपिटल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर, जिनका भी ऑप्शन थर्ड आया हुआ है आंसर में, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए, सामाजिक ऊपरी लागत पूंजी। अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि पद हरित सकल राष्ट्रीय उत्पाद जोर देता है। The term national gross national product emphasised. तो पद जो है हरित सकल राष्ट्रीय उत्पाद किस पर जोर देता है? आपके ऑप्शंस हैं सकल राष्ट्रीय उत्पाद की तीव्र वृद्धि पर, प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि पर, आर्थिक विकास पर या चिरस्थायी विकास पर। बताएं, पद जो हरित सकल राष्ट्रीय उत्पाद है ये किस पर जोर देता है?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, चिरस्थायी विकास पर। किस पर देता है? तो फ्रेंड्स ये चिरस्थायी विकास पर जोर देता है। ओके, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फोर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ओके, चिरस्थायी विकास पर। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगला क्वेश्चन की तरफ। ये जो है पर्यावरण की गुणवत्ता को बनाते हुए विकास की प्रक्रिया को आगे बढ़ने के लिए आर्थिक क्रियाओं के उत्पाद में सहयोग करता है। ओके, चलिए डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से आर्थिक विकास का बेहतर माप कौन सा है? Which of the following is the better measure of economic development? Option है आपके सकल घरेलू उत्पाद, प्रायोज्य आय, निवल राष्ट्रीय उत्पाद या प्रति व्यक्ति आय। बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सेकंड, ठीक है, प्रयोज्य आय। तो आर्थिक विकास का जो बेहतर माप होता है ये प्रयोज्य आय होती है, क्योंकि जो राष्ट्रीय प्रयोज्य आय होती है एनएनपी, ठीक है, ये किसी देश को उपलब्ध अधिकतम आमदनी का मान होता है। कौन सी? प्रयोज्य आय। तो ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सेकंड आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, किसी देश का अनन्य आर्थिक क्षेत्र उसके तट से कितनी दूरी तक होता है? How far is the exclusive economic zone of a country from its coast? 120 kilometre, 220 kilometre, 320 kilometre या 420 किलोमीटर। किसी देश का अनन्य आर्थिक क्षेत्र उसके तट से कितनी दूरी तक होता है, बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, 320 किलोमीटर। कितना होता है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, 320 किलोमीटर तक होता है किसी देश का अनन्य आर्थिक क्षेत्र उसके तट से। ऑप्शन थर्ड जिनका आंसर आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का हम अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक क्रिया नहीं बनेगी? Which of the following will not become an economic activity? Option है आपके, अपनी कक्षा में छात्रों को पढ़ा रहा अध्यापक। अगला ऑप्शन है आपका सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत छात्रों को पढ़ा रहा अध्यापक, घर में अपनी बेटी को पढ़ा रहा अध्यापक, या अपने निवास से परामर्श सेवाएं उपलब्ध करा रहा अध्यापक। इस ऑप्शन को स्किप कर दीजिए, ठीक है। इनमें से बताएं तीन में से कि कौन सा आर्थिक प्रक्रिया नहीं बनेगी। Which of the following will not become the economic activity?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, अपने घर में अपनी बेटी को पढ़ा रहा अध्यापक। ओके, देखिए जो क्रियाएं मुद्रा का सृजन नहीं करती हैं इनको अनार्थिक क्रियाएं कहते हैं। ठीक है, और यह एक अनार्थिक क्रिया ना कि आर्थिक क्रिया। ओके, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, किसी आर्थिक प्रणाली में उत्कृष्ट अवस्था से अभिप्राय है। The state of excellence in an economic system means, बताएं किसी आर्थिक प्रणाली में उत्कृष्ट अवस्था से अभिप्राय क्या है। ऑप्शन है आपके, सभी नियंत्रक हटा लेते हैं, अर्थव्यवस्था ढहने वाली है, अर्थव्यवस्था निष्क्रिय है, या आर्थिक विकास का प्रारंभ। तो किसी आर्थिक प्रणाली में उत्कृष्ट अर्थव्यवस्था से अभिप्राय क्या है। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड। ठीक है, एक सेकंड, किसी आर्थिक प्रणाली में उत्कृष्ट अर्थव्यवस्था, यस, देखिए जो उत्कृष्ट अर्थव्यवस्था है, ठीक है, इसका अर्थ क्या होता है, स्थिर विकास का प्रारंभ। ऑप्शन फोर इसमें हमारा सही होगा। क्या होगा, स्थिर विकास का प्रारंभ। सो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फोर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, किसी विकासशील देश में स्वनियोजित लोग जो लघु श्रम प्रधान कार्य में लगे हैं निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित होते हैं। गुड क्वेश्चन। देखिए इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। प्रश्न आपका है, in the developing country those self employed people who are engage in major labour intensive work belong to which of the following sectors. तो ये किस सेक्टर से, किस क्षेत्र से संबंधित होंगे जो स्वनियोजित लघु क्षेत्र में लगे हुए हैं। ऑप्शन है आपके अनौपचारिक क्षेत्रक, प्राथमिक क्षेत्रक, द्वितीयक क्षेत्रक या तृतीयक क्षेत्रक। तो ये प्राथमिक क्षेत्रक से संबंधित होते हैं, प्राइमरी सेक्टर्स। ठीक, किससे? तो फ्रेंड्स ये प्राथमिक सेक्टर से संबंधित होते हैं। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला प्रश्न कि समांतर अर्थव्यवस्था का उदय होता है, the rise of parallel economy, तो कर परिसर के कारण, कर वंचन के कारण, कर अनुपालन के कारण या कर अनुमान के कारण। इसमें आपको समांतर अर्थव्यवस्था का उदय किससे होता है वो बताना है, बताएं।
चलिए, तो समांतर अर्थव्यवस्था का जो उदय होता है, ठीक है, याद रखेंगे, ये कर वंचन के कारण होता है, due to tax invasion. Okay, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number second. Clear friends? चलिए देखते हैं फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, जो देश अपनी आय के लिए मुख्यतः प्राथमिक उत्पादों के निर्यात पर निर्भर होते हैं, निर्भर करते हैं, वे निम्नलिखित में से किसकी ओर प्रवृत्त होते हैं? Good question. The countries which mainly depend on the export of primary products for their income tend towards which of the following. तो जो देश अपनी आय के लिए मुख्यतः प्राथमिक उत्पादों के निर्यात पर निर्भर होते हैं वे किसकी ओर बढ़ रहे होते हैं? मुद्रास्फीति, आर्थिक अस्थिरता, बेरोजगारी का बढ़ना या स्थिर आर्थिक समृद्धि। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड, बेरोजगारी की तरफ। ठीक है, किस तरफ? तो बेरोजगारी की तरफ बढ़ते हैं। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड। देखिए, तो प्राथमिक क्षेत्र की वस्तुओं का निर्यात कोई अर्थव्यवस्था, कोई भी अर्थव्यवस्था अपने यहाँ रोजगार सृजन के अवसर को खो देता है। ठीक है, और फिर जब ये रोजगार के अवसर ही नहीं रहेंगे तो बेरोजगारी तो वैसे भी बढ़ेगी। ठीक है, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, किसी अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक क्षेत्रों और निजी क्षेत्रों में किस आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है? On what basis the sectors in the economy classified into public and private. तो किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी आधार पर किसके आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं? ऑप्शन हैं आपके रोजगार, रोजगार की शर्तें, आर्थिक गतिविधियों का स्वरूप, उद्यमों का स्वामित्व या कच्ची सामग्रियों का प्रयोग। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड। ठीक है, उद्यमों का स्वामित्व, ownership of enterprises. Clear? So ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आया हुआ है फ्रेंड्स, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा आय में असमानताओं के लिए सर्वाधिक उपयुक्त कारण है? Which of the following is most appropriate reason for inequalities in income? Option हैं आपके प्रजातीय कारक, अवसरों का अभाव, पारिवारिक परिवेश से उत्तराधिकार या योग्यता में अंतर। इनमें से बताएं कि कौन सा आय में असमानताओं के लिए सर्वाधिक उपयुक्त कारण है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, अवसरों का अभाव। ठीक है, देखिए अवसर के अभाव के कारण बेरोजगारी का सृजन होता है। ठीक है, जिस कारण लोग आय का सृजन नहीं कर पाते हैं। ठीक है, तो ऐसा किस कारण से होता है? ये जो है कौन सा असमानताओं के लिए सर्वाधिक उपयुक्त कारण होता है? तो ये अवसरों का अभाव। ऐसे में जिनका answer friends <clears throat> option number third आया हुआ है, सॉरी सेकंड आया हुआ है, उनका बिल्कुल सही आंसर है। चलिए ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका फ्रेंड्स की आर्थिक समृद्धि मुख्यतः निर्भर होती है। Economic growth is mainly dependent on उपभोग के स्तर पर, कीमत, कीमत स्थिरता पर, निवेश के स्तर पर या जनसंख्या की वृद्धि पर। तो आर्थिक समृद्धि जो है मुख्य रूप से किस पर निर्भर होती है, बताएं। चलिए, तो आर्थिक समृद्धि जो है याद रखेंगे ये मुख्य रूप से उपभोग के स्तर पर, किस पर? तो जो आर्थिक समृद्धि है मुख्य रूप से निवेश के स्तर पर, सॉरी ये निवेश के स्तर पर ये आ, निर्भर होती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड। अब निवेश का उपयोग जो है भविष्य के उत्पाद हेतु होता है, अतः जो आर्थिक समृद्धि है ये निवेश के, हाँ यस, निवेश के स्तर पर निर्भर करती है। तो ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन थर्ड आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए माय डियर फ्रेंड्स, <clears throat> अब हम ले चलते हैं आपको इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, इसको ध्यान से पढ़ें आप लोग। प्रश्न है, मानव विकास सूचकांक किसने विकसित किया था? Who developed the human index, human development index HDI। तो मानव विकास सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया, कमेंट करें। Good question. इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, महबूब उल हक। देखिए महबूब उल हक जो कि पाकिस्तान के अर्थशास्त्री थे, ठीक है, इन्होंने 1990 में इसकी शुरुआत की थी, महबूब उल हक ने। इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स, जिनका भी आंसर ऑप्शन थर्ड आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए माय डियर फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है, किसी अर्थव्यवस्था में उत्कर्ष अवस्था का अर्थ है। What is the meant of peak state and economy? Option है आपके, स्थिर वृद्धि प्रारंभ होती है, अर्थव्यवस्था रुद्ध रुद्ध है, अर्थव्यवस्था ढेर होने वाली है, या सभी नियंत्रण हटा दिए गए हैं। तो किसी अर्थव्यवस्था में उत्कर्ष अवस्था का अर्थ क्या होता है? चलिए, इसमें पूछा गया फ्रेंड्स उत्कर्ष अवस्था का, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन फर्स्ट, स्थिर वृद्धि प्रारंभ होती है। ओके, क्या होता है? स्थिर वृद्धि। इसके अलावा स्टेज ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ बताएं, स्टेज ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ का जो प्रतिपादन है किसके द्वारा किया गया, कमेंट करें, पूछता एग्जाम में। देखिए, स्टेज ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ का जो प्रतिपादन है ये रोस्तोव, ठीक है, ये रोस्तोव द्वारा किया गया था कब? 1960 में, 1960, 1960 में किया गया था। ओके, इसमें जो पांच चरण होते हैं, परंपरागत समाज, पूर्व शर्तें, टेक ऑफ, परिपक्व की ओर अग्रसर होना और अत्यधिक उपभोग वर्ग। ठीक है, जिसमें पांच स्तर होते हैं जिनसे गुजरना होता है, और इसको जो है विकसित किया था रोस्तोव ने, कब? 1960 में। तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स भी बहुत आसान है आपके लिए। प्रश्न है कि बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था, बंद अर्थव्यवस्था वह होती है, the closed economy is. Option है आपके, जो अन्य देशों के साथ व्यापार नहीं करती, जिसके पास अंतर्राष्ट्रीय परिवहन के कोई साधन ना हो, जिसके पास कोई तटरेखा ना हो, या जो संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्य ना हो। बताएं कि बंद अर्थव्यवस्था क्या होती है। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। देखिए, वह अन्य देशों के साथ वह जो अन्य देशों के साथ व्यापार नहीं करती। देखिए, जिस भी देश की, जिस भी देश में ना तो आयात अन्य देश से होता हो और ना ही निर्यात होता हो, तो ऐसी जो वहाँ की अर्थव्यवस्था होगी इसको हम क्लोज्ड इकोनॉमी या बंद अर्थव्यवस्था कहते हैं। ओके, तो इस क्वेश्चन में जिनका भी आंसर ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न कि श्रम प्रधान तकनीक चुनी जाएगी। The labour incentive technology will be chosen. तो श्रम अधिशेष वाली अर्थव्यवस्था में, पूंजी अधिशेष वाली अर्थव्यवस्था में, विकसित अर्थव्यवस्था में या विकासशील अर्थव्यवस्था में, बताएं कि श्रम प्रधान तकनीक कहाँ चुनी जाएगी। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, श्रम अधिशेष वाली अर्थव्यवस्था में, in the labour surplus economy. तो श्रम अधिशेष वाली अर्थव्यवस्था में श्रम प्रधान तकनीक चुनी जाएगी। ओके सो फ्रेंड्स, ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत में गरीबी का मापन निम्नलिखित में से किस मानदंड द्वारा किया जाता है? Poverty in India is measured by which of the following criteria. Good question. Question आपका फिर से पढ़ लीजिए, अच्छा प्रश्न है कि भारत में गरीबी का मापन किस मानदंड द्वारा करते हैं। ऑप्शन हैं आपके कैलोरी ग्रहण करना, परिवार का शैक्षिक स्तर, आवास में कमरों की संख्या या पारिवारिक सदस्यों की संख्या। तो गरीबी का मापन किस मानदंड द्वारा किया जाता है भारत में, बताएं। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है आपका yes option number first, calorie ग्रहण करना, कंज्यूमिंग कैलोरीज। ठीक है, भारत में गरीबी का अनुमान लगाने और परिभाषित करने के लिए पौष्टिक आहार मानदंड की उपलब्धता का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन फर्स्ट। अब अगर आपसे पूछता है कि भारत में गरीबी का मानदंड जो है किस वर्ष में गठित समिति की सिफारिशों पर आधारित है, तो ये उन्नीस सौ उन्नासी। ओके, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला क्वेश्चन। साथियों अगला प्रश्न है आपके सामने कि भारत में योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था किस पद्धति पर आधारित है? On what method is the planned economy based in India? तो पूंजीवादी व्यवस्था, पारंपरिक व्यवस्था, अधिकार व्यवस्था या समाजवादी व्यवस्था। तो भारत में योजनाबद्ध व्यवस्था किस पर आधारित है, कमेंट करें।
चलिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, समाजवादी व्यवस्था। तो भारत में जो योजनाबद्ध व्यवस्था है ये समाजवादी व्यवस्था पर आधारित है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। ठीक है, देखिए जो आर्थिक नियोजन की अवधारणा है ये प्रायः समाजवाद और समाजवादी नियोजन से ही संबंधित है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन फोर चुना है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, प्रच्छन्न बेरोजगारी को और किस नाम से भी जाना जाता है? बताएं। Distinguished unemployment is also known by what other name. तो प्रच्छन्न बेरोजगारी को और किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन है आपके अल्प रोजगार, संघर्ष संबंधी रोजगार बेरोजगारी, मौसमी रोजगारी बेरोजगारी या चक्रीय रोजगार बेरोजगारी। तो प्रच्छन्न बेरोजगारी को और किस नाम से जानते हैं बताएं। चलिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा ऑप्शन फर्स्ट होगा, अल्प रोजगार। आप समझिएगा इसको। तो प्रच्छन्न बेरोजगारी कहाँ पाई जाती है? देखिए, जहां श्रम बल को या तो कार्य नहीं मिलता या बल यानी कि जो श्रम बल होता है ये व्यर्थ रीति से कार्य करता है, और जहाँ पे श्रम उत्पादकता अनंत शून्य होती है वहाँ पे बेरोजगारी पाई जाती है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जिनका भी ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि बेरोजगारी तब होती है जब लोगों को वर्ष के कुछ महीनों के दौरान रोजगार नहीं मिल पाता। देखिए, उस बेरोजगारी को क्या बोलते हैं जब लोगों को वर्ष के कुछ महीनों के दौरान रोजगार नहीं मिल पाता है? आपको ये बताना है। आपके ऑप्शंस हैं शिक्षित, संरचनात्मक, मौसमी या पूर्ण। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, इसको शिक्षित बेरोजगारी कहते हैं। ठीक है, तो बेरोजगारी की वह स्थिति जिसमें कार्यकुशल, एक सेकेंड, इसमें मौसमी होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का right answer option number third होगा, जिसमें इसको मौसमी बेरोजगारी कहते हैं, जिसमें लोगों को कुछ जो है वर्षों के कुछ महीनों के दौरान कार्य नहीं मिल पाता है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड। देखिए, इसमें उन लोगों को भी शामिल करते हैं जो फसलों की कटाई का कार्य करते हैं। जैसे मान लो इस समय गेहूं की फसल कट रही है, ठीक है, तो इस समय उन लोग उन लोगों के पास बेरोजगारी नहीं है, उल्टा थोड़ा बहुत नक्शे होंगे। ठीक है, हालांकि कहना नहीं चाहिए, ठीक है, ये रियलिटी है। जैसे फसल कटाई है चल रही है इसमें गेहूं की, ठीक है, तो जो वहाँ के जो क्षेत्रीय मजदूर हैं, ठीक है, तो इनके पास इस समय बेरोजगारी नहीं है। अभी गेहूं कट जाएंगे, घरों में आ जाएंगे, ठीक है, उसके बाद में इनको फिर अब धान की फसल इसके बाद में आएगी, ठीक है। धान की फसल फसल जब तक नहीं आएगी तो ये जो बीच के दो तीन महीने होंगे तो इनके पास अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि बेरोजगारी ही रहेगी। तो इन्हीं को बोलते हैं मौसमी बेरोजगारी। क्या बोलते हैं इसको? मौसमी बेरोजगारी, यानी कि जब जब मौसम आता है जिस फसल का, ठीक है, उसी में इनको रोजगार मिल पाता है। क्लियर। अब जैसे गांव में देखो भट्ठे होते हैं, ठीक है, गांव में भट्ठा होते हैं जो जो ईंटें बनाते हैं, तो वहाँ के जो ईंटें बनाने वाले, जो पाथने वाले जो मजदूर होते हैं, जिनको पाथाई कहते हैं ईंटों की, ठीक है, तो इनके पास में क्या होता है, अभी तो रोजगार होगा इनके पास में, ठीक है, और जैसे ही बरसात शुरू हुई, ठीक है, फिर ये काम इनका बंद हो जाता है। तो उस तो ये जो बीच का टाइम होता है तो इसको मौसमी बेरोजगारी कहते हैं, क्योंकि जब अगर बारिश हो जाएगी तो मिट्टी की जो ईंटें बनी होंगी, जो भी पकी नहीं होंगी, वो घुल मिट्टी में दोबारा फिर से घुल जाएंगी, ठीक है। तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। तो याद रखेंगे कि बेरोजगारी तब होती है, यानी कि मौसमी बेरोजगारी तब होती है जब लोगों को कुछ वर्ष के कुछ महीनों में, यानी कि लोगों के कुछ वर्ष के कुछ महीनों के दौरान रोजगार नहीं मिल पाता। ओके, चलिए, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि शहरी क्षेत्रों में आमतौर पर किस प्रकार की बेरोजगारी दिखाई दे, देती है? Which type of unemployment is generally seen in urban areas? Option है आपके शिक्षित बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी, प्रच्छन्न बेरोजगारी, या इनमें से कोई नहीं। बताएं। चलिए, तो शहरी क्षेत्रों में जो बेरोजगारी पाई जाती है, शिक्षित बेरोजगारी पाई जाती है, इसको एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, क्योंकि इसमें क्या होता है, जो शहर में अधिकतर युवा पढ़े लिखे होते हैं, मैट्रिक, ठीक है, कोई स्नातक करता है, कोई, ठीक है, मतलब हर प्रकार के युवा होते हैं और एक तकनीकी रूप से ये बेरोजगार होते हैं, ठीक है। तो ये जो शहरी क्षेत्रों में शिक्षित बेरोजगारी ज़्यादा पाई जाती है। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। क्लियर। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि जब श्रमिक एक नौकरी से दूसरी नौकरी की ओर जाते हैं तो इसे जाना जाता है। Good question. When workers move from one job to another it is known as, इसको किस प्रकार की बेरोजगारी के नाम से जानते हैं? जैसे मान लो एक श्रमिक एक नौकरी से दूसरी की तरफ जा रहा हो तो मौसमी बेरोजगारी, प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी, वर्गीय बेरोजगारी या स्वैच्छिक बेरोजगारी, बताएं।
देखिए, जब श्रमिक एक नौकरी से दूसरी नौकरी की तरफ जाते हैं तो इसको प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी बोलते हैं, फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट। ठीक है, अब प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी क्या होती है? देखिए, ये तब होती है जब श्रमिक अपनी नौकरी, यानी कि श्रमिक अपनी नौकरी दूसरी या बेहतर नौकरी के लिए छोड़ देते हैं। जो नौकरी वर्तमान में कर रहे हैं, अगर उनको इससे अच्छी नौकरी दिख गई तो उसको छोड़ देते हैं। ठीक है, और यह आमतौर पर एक स्वैच्छिक बेरोजगारी होती है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड। क्लियर? अब जैसे मान लो इसको प्रतिरोधात्मक क्यों बोलते हैं, मान लो कोई एक नौकरी बंदा कर रहा है, ठीक है, अब वो उसको दूसरी लगी कि हाँ वो नौकरी सही है, उसको पहली वाली को उसने छोड़ दिया, तो जितने टाइम वो फ्री रहेगा, ठीक है, इसको हम बोलते हैं प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी। हालांकि अगला प्रश्न है, पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? What was the main goal of the five year plan? Option है आपके गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, तीव्र अधिक समावेशी तथा धारणीय विकास, समावेशी विकास या इनमें से कोई नहीं। तो पंचवर्षीय जो योजनाएं थी इनका मुख्य लक्षण क्या था बताएं। चलिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट। देखिए, जो पंचवर्षीय योजना थी इनका उद्देश्य क्या था? गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। ओके, इसके अलावा पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई? 1974, ठीक है, टू 1978, ठीक है, जो ये पांचवी पंचवर्षीय योजना थी 1974 वाली, ठीक है, और पांचवी पंचवर्षीय योजना का ही ये मुख्य लक्षण था गरीबी उन्मूलन, ओके, या गरीबी हटाओ। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, गरीब निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही नहीं है? Which one of the following pair is not correct? Option है आपके पांचवी पंचवर्षीय योजना, आठवीं पंचवर्षीय योजना, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना या पहली पंचवर्षीय योजना। तो कौन सा एक युग्म इनमें से सही नहीं है बताएं। चलिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, पांचवी पंचवर्षीय योजना 1961 से 1966, ये गलत है। मैंने अभी आपको बताया कि 1974 से उन्नीस सौ उन्नासी तक ये पंच, ये पांचवी पंचवर्षीय योजना का समय था। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। क्लियर? चलिए ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। फ्रेंड्स, आप लोग अपने क्लास को शेयर करते रहें, ठीक है भाई। अब तो मैंने आपको इतना बता दिया तो आप लोग क्लास को अपनी शेयर जरूर करेंगे, है ना। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने आवर्ती योजना यानी कि रोलिंग प्लान का सुझाव दिया था? Which of the following called recurring scheme और रोलिंग प्लान? ऑप्शन है आपके John W Miller, D T Lakdawala, Gunnar Myrdal या सुखमय चक्रवर्ती। तो किसने जो है आवर्ती योजना यानी कि रोलिंग प्लान का सुझाव दिया था, बताएं। चलिए, तो किसने आवर्ती योजना का सुझाव दिया था यानी कि रोलिंग प्लान का, तो याद रखेंगे ये दिया था गुन्नार मिर्डल ने। किसने? तो गुन्नार मिर्डल ने जो है इसका सुझाव दिया था। ये जो रोलिंग प्लान है ये एक ऐसी योजना है जो कि एक लंबी अवधि तक जारी रखने के लिए निर्दिष्ट किया जाता है। ओके, और एक पुस्तक है जो है कौन सी, Indian economic planning in the eastern broader setting, ठीक है, इसमें भी इसकी व्याख्या मिलती है। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जिनका भी ऑप्शन थर्ड आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने 1944 में गांधी योजना दी थी? Who among the following gave the Gandhi plan in 1944? Option हैं आपके D D Dhar, S N Agarwal, M N Roy या जे पी नारायण। बताएं किसने जो है 1944 में गांधी योजना दी थी? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है आपका यस, तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number second, S N Agarwal, ठीक है, यानी कि श्रीमान नारायण अग्रवाल, ठीक है। तो श्रीमान नारायण अग्रवाल ने 1944 में एक गांधी योजना दी थी। तो ऐसे में जिनका answer friends option number second आया हुआ है उनका बिल्कुल सही आंसर है आपका, ठीक है। और इसमें जो है एक ये प्रकार की संतुलित योजना थी, इसको गांधीवादी योजना के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये जो है गांधीवादी दार्शनिकता पर आधारित थी। ओके, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सेकंड आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि समावेशी विकास किस पंच, पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था? Inclusive development was the objective of which five year plan? Good question. समावेशी विकास किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था, बताएं। ऑप्शन है आपके दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं या नवीं, बताएं।
अच्छा क्वेश्चन है। देखिए बात करते हैं इसके आंसर की। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, ग्यारहवीं। समावेशी पंचवर्षीय योजना या ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का एक उद्देश्य था। अब ग्यारहवीं पंचवर्षीय हाँ, पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल यानी कि इसकी अवधि क्या है, 2007 से 12। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number second. Clear friends? चलिए तो अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, भिलाई, दुर्गापुर तथा राउरकेला के हरित इस्पात संयंत्रों की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? अच्छा प्रश्न है। Green steel plants of Bhilai, Durgapur and Rourkela were established during which five year plan? Option हैं आपके दूसरी, चौथी, पांचवी या छठी। तो भिलाई, दुर्गापुर तथा राउरकेला, इनके जो हरित इस्पात हैं संयंत्र, इनकी स्थापना दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी, सेकेंड फाइव ईयर प्लान। अब दूसरी पंचवर्षीय योजना कब से कब तक थी? तो 1956 से। देखिए पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई थी? 1951 में। दूसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या है? 1956 टू 1961। ठीक है, तो दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान ही दुर्गापुर तथा राउरकेला के, भिलाई, दुर्गापुर तथा राउरकेला के हरित इस्पात संयंत्रों की संयंत्रों की स्थापना की गई थी। ऑप्शन फर्स्ट जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, पहली पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? What was the main objective of the first five year plan? Option है आपके आत्मनिर्भरता, औद्योगिक विकास, आर्थिक विकास, कृषि विकास। बताएं कि पहली पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था। चलिए, पहली पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब तक था, यानी कि इसकी अवधि कितनी थी? मैंने अभी आपको बताया 1951 से 1956 तक। और इसका जो प्रमुख उद्देश्य था कृषि विकास, एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट। ठीक है, तो याद रखेंगे agricultural development was the main objective of first five year plan. Okay, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर 4। ओके, चलिए अब हम देखते हैं साथियों इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है फ्रेंड्स की निम्नलिखित में से कौन सा भारत में राजकोषीय नीति तैयार करता है? एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट, एग्रीकल्चर गलत है, इसमें ऐसा होना चाहिए था who prepares the agricultural development in India. Options हैं आपके योजना आयोग, वित्त आयोग, भारतीय रिजर्व बैंक या वित्त मंत्रालय। कमेंट करें। चलिए, तो भारत में पूछा गया राजकोषीय नीति कौन तैयार करता है, ठीक है, तो याद रखेंगे फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन फोर, वित्त मंत्रालय, फाइनेंस मिनिस्ट्री। अब बात करते हैं राजकोषीय नीति के बारे में। देखिए, राजकोषीय नीति एक ऐसा साधन है जिसके माध्यम से किसी देश की अर्थव्यवस्था पर निगरानी रखने और उसको प्रभावित करने के लिए सरकार अपने खर्चे के स्तर और दरों को समायोजित करती है, ठीक है, और ये जो है वित्त मंत्रालय के द्वारा तैयार किया जाता है। तो ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन फोर आया हुआ है इस क्वेश्चन में, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय पंचवर्षीय योजना ने सभी विकासात्मक प्रयासों के सार के रूप में मानव विकास को मान्यता दी? Which of the following Indian five year plan recognized human development as the essence of all developmental efforts? Options हैं आपके आठवीं पंचवर्षीय योजना, नवीं पंचवर्षीय योजना, दसवीं पंचवर्षीय योजना या ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। तो पंचवर्षीय योजना से संबंधित भी क्वेश्चन डिस्कस हो रहे हैं। बताएं कि ऐसी कौन सी पंचवर्षीय योजना थी जिसने सभी विकासात्मक प्रयासों के सार के रूप में मानव विकास को मान्यता दी? तो ये थी आठवीं पंचवर्षीय योजना। कौन सी? Eighth five year plan. अब आठवीं पंचवर्षीय योजना का जो समय कितना है? तो 1992 टू 1997, उन्नीस सौ बानबे से सत्तानबे तक, ठीक है। तो उन्नीस सौ बानबे से सत्तानबे तक ये आठवीं पंचवर्षीय योजना का जो समय है। Clear? Option first is the right answer of this question. चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन केंद्र सरकार की गैर योजना का व्यय अंग नहीं है? Which of the following is not a part of non plan expenditure on the central government? इनमें से कौन केंद्र सरकार की गैर योजना व्यय का अंग नहीं है, बताएं। ऑप्शन हैं आपके ब्याज भुगतान, राज्यों का अनुदान, विद्युतीकरण पर खर्च या सब्सिडरी। बताएं।
चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, विद्युतीकरण पर खर्च, कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसी इलेक्ट्रिफिकेशन। ठीक है, विद्युतीकरण पर खर्च। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स आप लोग अपने क्लास को शेयर करते रहें, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन है कि किस पंचवर्षीय योजना को अर्थव्यवस्था के उदारीकरण के रूप में भी जाना जाता है? Very good. Which five year plan is also known as liberally liberalisation of economy. तो अर्थव्यवस्था के उदारीकरण के रूप में किस पंचवर्षीय योजना को जानते हैं? सातवीं, आठवीं, नवीं या दसवीं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, आठवीं पंचवर्षीय योजना, जो कि उन्नीस सौ बानबे से उन्नीस सौ सत्तानबे तक चली, मैंने अभी आपको बताया भी था। और इसको जो है अर्थव्यवस्था के उदारीकरण के रूप में भी जाना जाता है। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number second. Clear friends? चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स अब आप लोग अपनी क्लास को लास्ट टाइम शेयर कर दें, ठीक है, क्योंकि अब आपकी क्लास बहुत कम बची हुई है। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है? Which of the following comes under the primary sector of Indian economy. Option है आपके चीन उद्योग, डेयरी, पे चीनी होना चाहिए, ठीक है, चीनी उद्योग, डेयरी, बैंकिंग, वस्तुओं का परिवहन। तो कौन अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है बताएं। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, डेयरी, यानी कि दूध दुग्ध उद्योग, ठीक है। जो दुग्ध उद्योग है ये भारतीय अर्थव्यवस्था के प्रारंभिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सेकंड आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारत में तीसरी तीसरी ऋण मूल्यांकन संस्था यानी कि रेटिंग एजेंसी CARI का असंक्षिप्त रूप क्या? देखिए CARE, केयर, तो केयर का फुल फॉर्म बताएं क्या होता है। आपके ऑप्शंस है credit analysis and rating enterprise, Credit agency of rating equity, credit agency of rating enterprises या क्रेडिट एनालिसिस एंड रिसर्च। बताएं कि केयर का असंक्षिप्त रूप क्या होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option four, credit analysis and research. ठीक है, तो क्रेडिट एनालिसिस एंड रिसर्च ये केयर का फुल फॉर्म होता है। ओके, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फोर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए माय डियर फ्रेंड्स, ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अब अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य तीव्र, अधिक समावेशी तथा धारणीय विकास था? The objective of which five year plan is rapid was a inclusive and sustainable development. तो दसवीं, बारहवीं, सातवीं, ग्यारहवीं। तो किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य तीव्र, अधिक समावेशी तथा धारणीय विकास था? बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन सेकंड, बारहवीं, तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या है? 2012 से 17। ठीक है, तो ये जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना है इसका तीव्र उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य क्या है? तो तीव्र तथा अधिक समावेशी धारणीय विकास। क्लियर? सो ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सेकंड आया हुआ है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, भारत में कितनी सीपीएसई यानी कि केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम, सीपीएसई अर्थात सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस, इसका फुल फॉर्म याद रखेंगे, यानी कि नवरत्न कंपनियां। भारत में भारत में जो नवरत्न कंपनियां कितनी हैं? सोलह, सत्रह, अठारह या इक्कीस। देखिए भारत में कुल सत्रह नवरत्न कंपनियां हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड। ठीक है, इसके अलावा नवरत्न का दर्जा जो है मूल रूप से भारत सरकार द्वारा सबसे पहले नौ क्षेत्रों को दिया गया था। कब? उन्नीस सौ सत्तानबे में। अब वर्तमान में कितनी है? तो सत्रह नवरत्न कंपनी है। क्लियर? तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन सेकंड आया हुआ है इस क्वेश्चन में, वेरी गुड। चलिए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है कि हरित क्रांति भारत की किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आरंभ की गई थी? The green revolution was started during which five year plan of India? सातवीं, पांचवी, दूसरी, तीसरी। तो हरित क्रांति भारत की किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आरंभ की गई, बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर, तीसरी। ठीक है, तो तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान हरित क्रांति भारत में शुरू हुई। तीसरी पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई थी? उन्नीस सौ इकसठ में। तो यह उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ तक चली गई। ठीक है, इसके अलावा उन्नीस सौ तिरसठ में भारत में पहली बार उच्च उत्पादकता वाले गेहूं की किस्म का प्रयोग किया गया था। ठीक है, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फोर आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास का अगला क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका बहुत आसान है, बच्चों वाला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारत में नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष है? Who among the following is the ex officio chairman of co chairman of NITI Aayog in India? चलिए नीति का फुल फॉर्म बताएं। चलिए, तो national institution for transforming India, national institution for transforming India I N I T I, ये नीति आयोग, नीति का फुल फॉर्म होता है। ठीक है, और इसका जो पदेन अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री होता है। ओके, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सेकंड आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, श्रेणी एक में कितनी मिनी रत्न कंपनियां हैं? How many mini Ratna companies are there in category one? पचपन, छप्पन, उनसठ, सैंतालीस। बताएं श्रेणी एक में कितनी मिनी रत्न कंपनियां हैं? वेरी गुड फ्रेंड्स, याद रखेंगे इसमें पूछेगा इस कैटेगरी वन में। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन थर्ड, उनसठ। कितनी है? तो उनसठ जो है ये मिनी रत्न कंपनी है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number second, sorry option number third. Clear? चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना के समय कार्य के लिए खाद्य योजना आरंभ की गई थी? During which of the following five year plan food for work plan was launched? तो बताएं कि कार्य के लिए खाद्य योजना कब शुरू की गई थी? पांचवी, दसवीं, सातवीं या नवीं?
तो कार्य के लिए खाद्य योजना ये दसवीं पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी, ठीक है, वर्ष 2004 में। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number second. Clear friends? चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है? Which of the following is a part of Indian economy belongs to the secondary sector? चीनी उद्योग, मत्स्य पालन, बीमा या वस्तुओं का परिवहन। तो द्वितीय, यस, द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत कौन आता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, चीनी उद्योग। चीनी उद्योग द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसके अलावा अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र में उन आर्थिक क्षेत्रों को शामिल किया जाता है जो अंतिम प्रयोज्य उत्पा-, उत्पाद का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए तो फ्रेंड्स आज की हमारी इस क्लास में इतना ही। मेरे प्यारे दोस्तों, जो क्लास है इसमें हमारे इतने क्वेश्चंस हैं, तो आशा करेंगे क्लास आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो अब आपके लिए कुछ एक दो क्वेश्चन हम एक्स्ट्रा डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हम हर अपने क्लास के लास्ट में डिस्कस करते हैं। चलिए आसान क्वेश्चन आपका, भारत का तोता किसको कहते हैं? बताएं, भारत का तोता किसको कहा जाता है? वेरी गुड, आंसर करें, अमीर खुसरो। ओके, आपका अगला क्वेश्चन आपके सामने है। चलिए तो आपके सामने अगला क्वेश्चन आपका यही है कि किस गवर्नर जनरल पर, यानी कि किस गवर्नर या जनरल पर, किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग, बताएं, महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था, बताएं। तो बताएं कि महाभियोग का मुकदमा, महाभियोग का मुकदमा किस गवर्नर जनरल पर चलाया गया था? याद रखेंगे वॉरेन हेस्टिंग्स पर। किस पर? वॉरेन हेस्टिंग्स पर। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, चौरी चौरा कहाँ है? चौरी चौरा जो स्थान है ये कहाँ पे है? तो यूपी के गोरखपुर में है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है। चलिए आपको फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन बताना है जो कि आपका कंप्यूटर से संबंधित होगा। कंप्यूटर की आंख किसको बोलते हैं? आंख बताएं, आई ऑफ द कंप्यूटर.
चलिए, कंप्यूटर की आंख किसको बोलते हैं बताएं। देखिए स्कैनर, स्कैनर को कंप्यूटर की आंख कहा जाता है। ठीक है, दिमाग किसको बोलते हैं, मस्तिष्क किसको बोलते हैं, तो ये तो आपको पता होगा, ये सीपीयू को कहते हैं। ठीक है, चलिए सीपीयू का हिंदी में फुल फॉर्म बताएं, बताएं सीपीयू का फुल फॉर्म बताएं, हिंदी में क्या होता है, हिंदी में सीपीयू को क्या बोलते हैं। फुल फॉर्म तो पता है, केंद्र, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को हिंदी में क्या कहते हैं, हो सकता है याद रखेंगे, केंद्रीय सेंट्रल प्रसंस्करण प्रोसेसिंग यूनिट इकाई। ठीक है, केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई, ये सीपीयू को हम हिंदी में कहते हैं। ओके, चलिए अब अगला क्वेश्चन आप हमको बताएं। चलिए अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स आपका हम साइंस से पूछना चाह रहे हैं। चलिए बताइए कि ब्लीचिंग पाउडर जिसको विरंजक चूर्ण बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ब्लीचिंग पाउडर जिसको विरंजक चूर्ण बोलते हैं, पूर्ण नहीं चूर्ण। ठीक है, इसका रासायनिक नाम क्या है? चलिए इसका नाम होता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। क्या होता है? Calcium hypochlorite. ओके, चलिए आपका लास्ट क्वेश्चन है कि रुधिर क्या है? तो रुधिर एक संयोजी ऊतक है, इट्स अ कनेक्टिव टिश्यू। चलिए तो फ्रेंड्स आज की हमारी इस क्लास में इतना ही रखते हैं। दोस्तों आज की इस क्लास में इतना ही। आशा करेंगे जो क्लास है आप सबको काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो जिन भी लोगों ने अभी तक अपनी क्लास को लाइक नहीं किया है, सब लोग अपनी क्लास को लाइक करें, और जिन भी लोगों ने अपनी क्लास को शेयर नहीं किया है वो सब लोग अपने क्लास को शेयर करें। ठीक है फ्रेंड्स, लाइक और शेयर सब लोग अपने क्लास को कर दें। ठीक है, जो लोग क्लास में अभी आए हुए हैं, नए नए आए हुए हैं, वो लोग क्लास को अपनी स्टार्टिंग से देखें। चलिए तो मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूं आपसे आपके लिए आपकी नेक्स्ट क्लास में। तो तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, take care friends, bye bye, जय BSA, जय BSA CLASS.